किसका घर है मुंबई में सबसे शानदार? जी हाँ, आज हम आपके लिए एक्सक्लूसिव खबर लेकर आए हैं और ये खबर सुनने के बाद आपके होश उड़ जाएंगे। वैसे आपको बता दें, भले ही हमारे भोजपुरिया सितारे बिहार, लेकिन उनका ज़्यादातर टाइम मुंबई में बीतता है, क्योंकि यहाँ मुंबई में फिल्मों की शूटिंग होती है, साथ ही साथ सॉन्ग रिकॉर्डिंग होती है और बहुत सारी फैसिलिटी यहाँ पर लोगों को मिलती है। आपको हम ये बताएंगे कि हमारे जो भोजपुरिया सितारे जो यूपी बिहार के अलग-अलग क्षेत्रों से आते हैं, वो मुंबई में आने के बाद कितनी लेविश लाइफ जीते हैं। जी हाँ, हम आपको आज यहाँ पर बताएंगे कि RAVIKISHAN, MANO JTIWARI, Dinesh Lal Yadav Nirahua, पवन सिंह और खेसारी लाल यादव, प्रदीप पांडे चिंटू, इन सब के घर यहाँ कितने एक्सपेंसिव हैं और इन सब में सबसे महंगा घर किसका। आइए शुरुआत करते हैं हम खेसारी लाल यादव से। जी हाँ, खेसारी लाल यादव की बात करें तो मुंबई के मीरा रोड इलाके में इनका एक, साथ ही साथ इनके पास मुंबई के कई इलाकों में फ्लैट्स हैं। ऐसा कहा जाता है कि खेसारी लाल यादव का अमूमन मुंबई के हर एक इलाके में एक फ्लैट है। खेसारी लाल यादव ने मुंबई में अच्छा खासा पैसा इन्वेस्ट किया है। वैसे घर की बात करें तो इनके घर की कीमत लगभग मुंबई में ही पाँच करोड़ है, क्योंकि इनका घर घर नहीं बंगला है। अब बात करते हैं दिनेश लाल यादव निरहुआ की। जी हाँ, दिनेश लाल यादव निरहुआ का घर मुंबई के पॉश एरिया में है। वो मुंबई के अंधेरी वेस्ट में रहते हैं और वो जहाँ रहते हैं उनके घर की कीमत ही करोड़ों से शुरू होती है। जी हाँ, बताया जाता है कि इनके घर की कीमत तकरीबन दस करोड़ है और इनकी बहुत बड़ी फैमिली यहाँ रहती है। हाँ, प्रवेश लाल यादव और दिनेश लाल यादव निरहुआ, इन दोनों की फैमिली यहीं एक ही घर में रहती है। और ऐसा भी कहा जाता है कि निरहुआ ने और भी कई जगह प्रॉपर्टी में इन्वेस्ट किया हुआ है। ये हम सिर्फ मुंबई के घर की बात कर रहे हैं। मुंबई में दिनेश लाल यादव निरहुआ जहाँ रहते हैं वो तो बहुत अच्छी जगह रहते हैं, लेकिन जहाँ पर उन्होंने प्रॉपर्टी में इन्वेस्ट किया है और भी कई घर लिए हैं, वो भी बहुत अच्छे और पॉश एरिए में लिए हैं। अब हम आगे बढ़ते हैं और चलते हैं पवन सिंह की तरफ। जी हाँ, पवन सिंह का मुंबई में दो फ्लैट है और दोनों बहुत ही एक्सपेंसिव है। एक तो उनका अंधेरी में घर है और दूसरा उनका मलाड में घर है और ये दोनों मुंबई के पॉश इलाके में ही आते हैं। आपको बता दें कि पवन सिंह ने जब ज्योति सिंह से शादी की तो उसके बाद उन्होंने अपने मलाड वाले घर में ही उन्हें लेकर आए और उस मलाड वाले घर की भी कीमत तीन करोड़ रुपए है। साथ ही साथ अंधेरी वाले घर की कीमत लगभग नौ करोड़ बताई जाती है। ऐसा कहा जाता है कि अंधेरी से मलाड तक पवन सिंह की तकरीबन तीन प्रॉपर्टीज़ हैं। और अब बढ़ते हैं RAVIKISHAN की तरफ। RAVIKISHAN का मुंबई में बहुत ही आलीशान घर है। उनके घर को महल अगर आप कहेंगे तो गलत नहीं होगा। अगर हम बात उनके ऑफिस की करें, यानी मुंबई में जो उनकी ऑफिस है वो भी बहुत एक्सपेंसिव जगह है। मुंबई के चार बंगला में है और वो ऑफिस और घर दोनों हैं, लेकिन RAVIKISHAN वहाँ नहीं रहते। RAVIKISHAN रहते हैं मुंबई के वर्सोवा इलाके में, जो कि बहुत ही एक्सपेंसिव एरिया में ही आती है। साथ ही RAVIKISHAN इससे पहले गोरेगांव और मलाड में भी कई प्रॉपर्टी, कुल मिला के देखा जाए तो RAVIKISHAN भोजपुरी के सबसे ज़्यादा अमीर एक्टरों में शामिल हैं और उनकी जो प्रॉपर्टी है भोजपुरी के और एक्टरों से बहुत ज़्यादा है। साथ ही उनके साथ ही मनोज तिवारी की भी बात कर लेते हैं। मनोज तिवारी ने मुंबई में ज़्यादा इन्वेस्ट नहीं किया है, उनके दो ही फ्लैट अंधेरी में हैं और वो भी बहुत ही पॉश एरिया में हैं। अंधेरी वेस्ट में वो रहते हैं, जिनकी कीमत करोड़ों में आकी जाती है। वहीं प्रदीप पांडे चिंटू की बात करें तो वो रहते तो अपने पापा के साथ ही हैं, लेकिन उन्होंने अपने लिए कई प्रॉपर्टीज़ में इन्वेस्ट किया है और जहां उनके पापा रहते हैं अंधेरी वेस्ट में, वहीं उसके कुछ ही दूरी पर उन्होंने अपने लिए एक आलीशान घर खरीदा है, जिसकी कीमत दो करोड़, तकरीबन दो से ढाई करोड़ बताई जाती। तो चौक गहना आप, भोजपुरिया स्टार्स किसी बॉलीवुड स्टार से कम नहीं है। और आपको जानकर हैरानी होगी कि हमारे ये जो भोजपुरिया स्टार हैं उनके पड़ोसी कोई ऐरे गहरे नहीं, बॉलीवुड के बड़े-बड़े नामचीन हस्तियां हैं।
भोजपुरी जगत की हॉट और मसालेदार GOSSIP के लिए हमें सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिए।